नमस्कार बिहार तक देख रहे हैं आप और आपके साथ मैं हूँ आशी शोहिनो साल 2023 के आखरी दिन मुख्यमंत्री नितीश कुमार समेथ बिहार सरकार के तमाम मंत्रियों ने अपने संपत्ती का बेवरा सार्वजनिक किया लेकिन अपने शोक और स्टाइल के लिए मशहूर बिहार सरकार के सुपर अक्टे मंत्री ये तेज प्रताप यादव के संपत्ती के बेवरे ने सब का ध्यान अपनी उर्खी चाब उनमें भी खास कर उनकी बाइक जी हाँ मंत्री तेज प्रताप यादव के पास 29 लाख रुपे की बाइक अब आपको मंत्री तेज प्रताप के संपत्ती के विवरेंट को भी बताते हैं उनके पास कैश की बात करें तो 98,572 रुपे हैं और विविन बैंकों में तक्रीवन 17 लाख रुपे जमा है तेश परताप ने बताया कि उनके पास तक्रीवन 39 लाख की एक मोटर साइकल और 22 लाख रुपे की BMW कार भी है तेश परताप के पास एक करोड 78 लाख की अचल संपत्ती है आपको बता दें कि बिहार सरकार के वेबसाइट पर सभी ने अपने संपत्ती का विवरण अपलोड किया है 2005 में ही मुनितिश कुमार के मुख्यमंत्री बनने के बाद से ही लगातार हर साल मुख्यमंत्री समेथ ब्यार सरकार के सभी मंत्री के आखरी दिन साल के आखरी दिन अपने संपत्ती का विवरण सारवजनिक करते हैं वनीवन प्रयावरन मंत्री तेजप्रताप यादब से गरीब हैं ये भी एक दिल्चस्मा कड़ा है राज़त सुप्रीमों लालू प्रसाद के दोनों बेटों ने मुख्यमंत्री नितीश कुमार को पीछे छोड़ दिया है नितीश कुमार ने जो संपत्ती का विवरन सारवजनी किया है उसके मताबिक उनके हाथ में केबल 22,552 रुपे कैश है जबकि पिछले साल उनके पास 28,135 रुपे कैश थे नितिश कुमार ने संपत्ती का विवरन देते हुए बताया कि उनके पास 16,84,000 रुपे मुल्य की चल संपत्ती है जबकि 1,48,000 रुपे मुल्य की अचल संपत्ती है नितिश ने बताया कि उनके पास नई दिली में द्वारिका में एक फ्लैट भी है दूसरी तरफ तेजस्वी यादब ने जो जानकारी साजा की है उसके मताबिक बीते साल उनकी कमाई 4,74,370 रुपे हुई उनके पास हाथ में कैश 50,000 है तेजस्वी के द्वारा जारी किये गए विवरन में उनकी पत्नी राश्री के पास एक लाख हाथ में कैश है तेजस्वी के पास नितिश कुमार से ज्यादा अचल संपत्ती है जिसकी कीमत तरीबन 3 करोड रुपे बताई जा रही है लालो यादव के बड़े बेटे तेजप्रताप यादव अक्सर चर्चा में रहते हैं कभी रिल्स को लेकर कभी साइकल चलाने को लेकर तो कभी वासुरी बजाने को लेकर भक्ती भावबे डूबे रहने वाले तेजप्रताप का अंदाज भी निराला है कि उन्हें BMW और अच्छी बाइक का भी खूब शौक है पतना से रोहित सिंग की रिपोर्ट आप देख रहे थे यह खबर आपको कैसी लेगी कमेट करके मैं जरूर बताईए और बिहार की तमाम खबरों के लिए देखते रहे हैं बिहार तक नमस्कार